तो अभी बेटे हम चांद बावडी में और यहां पर हम खिल रहे हैं गेम ग्रोप में तो देखिए कौन-कौन हैं आप जाने पैचाने चेहरे हैं सब लगबग लगबग अपने दाजा के परदादा के दादा यहां काम करने आज जब मैं उनके साथ खिलने आज तो पटेल जी ने बोलाए कि जब इसका निर्माड हो रहा था तब यह उनके साथ थे का वाता गिरबड़ी का लंबार गिरबड़ी क्या जूट बोलना चाहोगे पटेल जी पिसले 5000 सा तो यह इनकी जूट है अगला लंबार आता है दूसरे के लिए क्या बोल रहे हो चलिए बोलो में जूट बोलो एक नहीं सर यहां पर में हुई गजबनी आया था उसने आकण की आता उसने फोटोग्राफिया हमने की थी कि तो लाए पर हमारे पास अच्छा तो इनोंने क्य लाए अकरमण की फोटोग्राफिकी थी तो लाइफ जूट बोलने वाले अर्विन जी बोलिए देखो आपको पता है मैं जूट तो बोलता नहीं थीक है फिर भी मैं जूट बोल देता हूं सचिन जी करने पर तो जूट ही है कि मोहम्माद गजणवी यहां पर आय था तो अ तो उसके साथ में भी आया था उसी के दिल में मंदिर तोड़ने मेरा भी योगदान है तो चलिए अब एक जूट बोलने वाले हैं मांदिर जी काफी सोच लिया होगा अब यह जो चांद बाबड़ों जो पृत्थर आया गया है यह हमारे गाम का बलुवा पत्थर है जो बोलने वाले हैं नए आज की सारी जूट कर डारेक्टर सर को बोलने वाले हैं तो यह ओ गई जूट एक सबसे बड़ी जूट अब सारे जूटे खतम अब ही मैंने आए ती चांद बाबड़ी तो इसका किया था अपने आतों से और मेहमूद गजनवी के साथ जितने भी लोग आये थे उनको सब को इसी में दफनाया गया था तो यह जो है निर्मेद क्योंकि आप लोगों ने हर्समाता की मंदर का निर्माड देख लिया कि वह चांद की दोरह किया गया था लेकिन इस गड़े का निर्माड जो है वह सचि तो आप लोगो कमेंट सेशन में बताना है कि आखिर में सबसे अच्छा जूट किसने बोला अब